हेलो दोस्तों, अगर आप ये सोच रहे हैं कि muli ujla kyun hota hai, तो आप सही जगह पर आए हैं। मैं आपको इस video में पूरी जानकारी दूंगी। मूली का उजला होना कई कारकों पर निर्भर करता है। पहले, मूली का उजला होना उसके स्वास्थ्य का प्रतीक होता है। मूली के उजले होने का एक महत्वपूर्ण कारक पोषण होता है। मूली में विटामिन ए, सी और ई के साथ साथ B complex, folic acid, potassium, magnesium और फाइबर होता है। ये सभी पोषक तत्व मूली को स्वस्थ और उजला बनाते हैं। दूसरा कारक है मूली के प्रकाश से प्राप्त होने वाले प्राकृतिक तत्व। मूली का उजला होना प्रकाश के प्रभाव से होता है, जो मूली के अंदर होने वाले पिगमेंट्स के कारण होता है। तीसरा कारक है मूली के संरचना का प्रभाव। मूली में प्रकाश को प्रतिबिंबित करने के लिए अंतरंग संरचना होती है, जिससे उजला प्रकाश बाहर निकलता है। चौथा कारक है मूली के उजले होने के पीछे की वैज्ञानिक कारण। प्रकाश को प्रतिबिंबित करने वाले पिगमेंट्स जैसे कि क्लोरोफिल, कैरोटीनॉइड्स और अंतरंग पेशी मूली में मौजूद होते हैं। ये पिगमेंट्स संक्रमित प्रकाश को असमर्थ करते हैं, जो मूली को उजला बनाता है। मूली का उजला होना स्वास्थ्य, पोषण, प्रकाश, संरचना और वैज्ञानिक कारणों पर निर्भर करता है। मूली का सेवन करके आप अपने शरीर को पूरी तरह स्वस्थ बना सकते हैं। अब आप समझ गए होंगे कि muli ujla kyun hota hai। आप इसे स्वास्थ्यपूर्ण तरीके से प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपका चेहरा सुंदरता से चमकेगा। मूली का सेवन करने के लिए आप मूली को सलाद, सूप या जूस में शामिल कर सकते हैं। मूली को पकाने से पहले उसे अच्छी तरह से धोएं, क्योंकि मूली में मिट्टी हो सकती है। तो मूली को सेवन करें। यह आपके स्वास्थ्य और सौंदर्य के लिए बहुत फायदेमंद होगा। आपको यह वीडियो कैसा लगा? कृपया अपने सवालों को कमेंट्स में पूछें और हमसे जुड़े रहें। इसलिए मुझे फॉलो करें और सब्सक्राइब करें।